इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। और heartburn और acid reflux से जुड़े दर्द से राहत देता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है। जीवन शैली में कुछ साधारन बदलाव GERD के लक्षनों को कम करने में मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचे की कौन से खाद्य पदार्थ नाराज की पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें। छोटे अधिक बार भोजन करें। यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें। सोने के तीन चार घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछ लें या तोड़े नहीं। ट्रेबिडिश DSR कैपसूल को खाली पेट लेना है। ट्रेबिडिश DSR कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है रॉमपरिडोन और रॉबिप्रागोल। डॉमपरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आतों की गती को बढ़ाने के लिए उपरी पाचन तंतर पर काम क करता है जो एसित से संबंधित अपच और नाराजगी से राहत दिलाने में मदद करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं